जय हिंद दोस्तों। तो यहाँ पर अभी हम Kaveri river को पढ़ेंगे। थोड़ा सा लेक्चर लेट आ गया क्योंकि थोड़ा बीमार चल रहा था दिल्ली की यहाँ पर ठंडी की वजह से। तो फिलहाल अभी फाइनली हम Kaveri river को पढ़ेंगे। Kaveri river का ओरिजिन हम यहाँ पर ब्रह्मगिरी हिल्स के नज़दीक देखते हैं। ओके, सबसे पहले फिजिकल मैप के ऊपर हम Kaveri river की कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देख लेते हैं। जैसे कि ये ब्रह्मगिरी हिल्स यहाँ पर प्रेजेंट है, ये ब्रह्मगिरी हिल्स है और यहाँ से Kaveri river का ओरिजिन हमें दिखाई देता है। उसके बाद Kaveri river यहाँ पर तमिलनाडु में एंटर करती है और फिर नागापट्टनम पोर्ट के नज़दीक हमें उसका माउथ दिखाई देता है। यहाँ पर उसकी जो लेफ्ट हैंड Tributaries है उसमें आती है Horangi river, Hemavati river, Shemsha river, Arakawati river और फिर आपको यहाँ पर तमिलनाडु में तुरुनमुताई नाम की रिवर भी दिखाई देती है। अब यहाँ पर ऊपर जो हमने देखी थी ये Horangi, Hemavati, शेमशा, Arakawati, ये सब कर्नाटक में प्रेजेंट है, राइट। अब उसके बाद जो राइट हैंड Tributaries है उसमें आती है Laxmantirth. Okay, actually Laxmantirth यहाँ पर नहीं मिलती, ये कृष्णराज सागर को यहाँ पर आके मिलती है, लेकिन Laxmantirth एक राइट हैंड ट्रिब्यूटरी है। ओके, उसके बाद यहाँ पर Kabini रिवर, उसके बाद यहाँ पर भवानी रिवर, नोयल रिवर और अमरावती रिवर यहाँ पर दिखाई देती है। अब एक एक करके हम इनको अच्छे से पढ़ेंगे, राइट, क्योंकि Kaveri river क्यों पढ़ना है, क्योंकि अगर आपने एनवायरनमेंट के अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी देखे तो आपको समझ में आएगा rivers and wild life sanctuaries का बहुत सारा एसोसी बहुत सारा कनेक्शन के बेसिस के ऊपर हमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं और यहाँ पर बहुत सारे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज आपको दिखाई देंगे। ओके, हर एक रिवर के नज़दीक कुछ ना कुछ प्रेजेंट है, तो इस तरीके से इनको थोड़ा सा अच्छे से पढ़ेंगे। ओके, तो Kaveri river का ओरिजिन कहाँ पर है, तो ब्रह्मगिरी हिल्स के नज़दीक हमें यहाँ पर दिखाई देता है। ओके, अब ब्रह्मगिरी हिल्स के बारे में जानकारी लेते समय आप पहली बात ये ध्यान ध्यान में रखिएगा कि ब्रह्मगिरी हिल्स खुद यहाँ पर कर्नाटक का हाईएस्ट पीक है, राइट। और ब्रह्मगिरी हिल्स जो है यहाँ पर एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है जिसका नाम है Brahmagiri hills wild life sanctuary. और यहाँ पर जो फॉरेस्ट का टाइप प्रेजेंट है वो है evergreen and semi evergreen forest. यहाँ पर हायर अल्टीट्यूड पे आपको शोला फॉरेस्ट भी दिखाई देंगे। और यहाँ पर जो फाउना है उसमें लायन टेल्ड मकाक जिसका आईयूसीएन स्टेटस एंडेंजर्ड है, bonnet macaque vulnerable and Malabar giant squirrel यहाँ पर लिस्ट कंसर्न। ओके, और मालाबार जायंट स्क्विरल सबको पता है एंडेमिक टू इंडिया है। अब इसको ध्यान में रखते हुए ब्रह्मगिरी हिल्स के बारे में एक और एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि ब्रह्मगिरी हिल्स के ऊपर आपको एंशिएंट टेम्पल पे दिखाई देगा। देखिए टेम्पल्स आपको अच्छे से ध्यान में रखने हैं, ओके, प्लीज़ लिख के लीजिए इसको। ब्रह्मगिरी हिल्स के ऊपर एक एंशिएंट टेम्पल है, उसका नाम है थिरुनेली टेम्पल। ओके, ये विष्णु जी का टेम्पल है, इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर Kaveri river के जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो ऊपर से आपको लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरी दिखाई देगी जिसका नाम है Horangi रिवर। ये भी कर्नाटक से आती है, पुष्पगिरी हिल्स में इसका ओरिजिन दिखाई देता है। ओके, उसके बाद आती है Hemavati रिवर। Hemavati रिवर के बारे में आपको ध्यान में रखना है, इसके ऊपर एक गोरूर, ओके, गोरूर नाम का एक डैम यहाँ पर प्रेजेंट है। ओके, अब Hemavati रिवर क्यों इंपॉर्टेंट है, तो Hemavati रिवर यहाँ से एक लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरी, और एक राइट हैंड ट्रिब्यूटरी जिसका नाम है Laxmantirth. ओके, तो ये दोनों रिवर्स जहाँ पर Kaveri river को आके मिलती है वहाँ पर एक रिजर्वायर बना हुआ है, एक डैम बनाया गया है जिसका नाम है कृष्णराज सागर रिजर्वायर। ओके, तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। अगर मैप पे आप देखोगे तो यहाँ पर ये बनाया गया है। ओके, तो इसको आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। और ये यहाँ पर Hemavati, Laxmantirth and Kaveri river के कॉन्फ्लुएंस के ऊपर प्रेजेंट है। अब Laxmantirth रिवर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका भी ओरिजिन आपको ब्रह्मगिरी हिल्स में दिखाई देगा। थोड़ा फ्लैट टेरेन के ऊपर ये रिवर बहती है और उसके बाद एक इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क के थ्रू यहाँ पर ये पास होती है जिसका नाम है नगरहोल नेशनल पार्क। ओके, तो नगरहोल नेशनल पार्क से ये पास होती है। मैं एक बार फिजिकल मैप दिखाता हूँ आपको। ये Laxmantirth रिवर यहाँ पर है, ये नगरहोल नेशनल पार्क यहाँ पर है। ओके, और नगरहोल नेशनल पार्क से सिर्फ Laxmantirth रिवर ही नहीं, एक और एक रिवर है जिसका नाम है Kabini रिवर भी पास होती है। ओके, अगर क्वेश्चन आ गया कि नगरहोल में से पास होने वाली रिवर कौन सी है जो सिर्फ कर्नाटक में प्रेजेंट है, तो Laxmantirth. ओके, और वो कौन सी रिवर है जो लग-, नगरहोल नेशनल पार्क से पास होती है लेकिन वो केरल से आती है, तो वो Kabini रिवर। ऐसे ध्यान में रखना है। ओके, थोड़ा बहुत आपको ऐसे क्वेश्चन पूछ जा सकते हैं। ओके, तो ये Laxmantirth रिवर कहाँ से, नगरहोल नेशनल पार्क से पास होती है, राइट। अब यहाँ पर Laxmantirth रिवर के ऊपर एक फॉल भी है जिसका नाम है इरुपु फॉल। ओके, इरुपु। और जैसे Kabini रिवर के बारे में हमने देखा, Kabini रिवर का ओरिजिन आपको केरला में दिखाई देगा। ये रिवर भी यहाँ पर नगरहोल नेशनल पार्क में से पास होती है और इसके ऊपर भी हमें यहाँ पर Kabini Wildlife Sanctuary दिखाई देती है, राइट। तो इसको यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। अब आपको यहाँ पर Kabini रिवर जहाँ पर आके मिलती है, कहाँ पर, कावेरी, अ, Kaveri river को, तो उसके थोड़ा सा आगे आपको शिव समुद्रम फॉल्स दिखाई देगा। ओके, ये Kaveri river के ऊपर प्रेजेंट है। अगर आप ड्रेनेज सिस्टम का मैप देखोगे, ओके, तो यहाँ पर देखोगे, मतलब मैंने बनाया हुआ, ओके, तो यहाँ पर Kaveri river के ऊपर दो आइलैंड्स प्रेजेंट है, एक है श्रीरंगपटना और शिव समुद्रम। ओके, तो ये शिव समुद्रम जो है, यहाँ पर आपको जो फॉल दिखाई देगा उसी का नाम है शिव समुद्रम वाटरफॉल। ओके, तो कंफ्यूज नहीं होना है। शिव समुद्रम ये जो आइलैंड जो है, छोटे छोटे आइलैंड है, यहाँ पर Kaveri river के ऊपर प्रेजेंट है। ओके, और इनके नाम है श्रीरंगपटना एंड शिव समुद्रम। ये शिव समुद्रम जो है ना, शिव समुद्रम वाटरफॉल, यहाँ पर इसके वजह से ये रिवर दो भागों में डिवाइड होती है। ओके, ये दोनों वाटरफॉल्स के नाम है गंगा चुक्की एंड भारा चुक्की। ओके, जो वेस्टर्न साइड में है वो है गंगा चुक्की एंड वेस्टर्न साइड में जो है वो है भारा चुक्की, और इन दोनों के मिला के एक साथ हम यहाँ पर शिव समुद्रम वाटरफॉल कहते हैं। ओके, तो इस तरीके से इसको ध्यान में रखिएगा, ये यहाँ पर प्रेजेंट है शिव समुद्रम फॉल के नज़दीक। अब उसके बाद जो लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरी आती है वो है शेमशा रिवर। शेमशा रिवर भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है शेमशा रिवर? तो शेमशा रिवर के ऊपर आपको सबसे इंपॉर्टेंट एक योग नरसिम्हा टेम्पल आपको यहाँ पर दिखाई देगा, जो कहाँ पर प्रेजेंट है, तो शिमशा रिवर का जो ओरिजिन है वो कहाँ है, देवरा याना दुर्ग हिल्स। ओके, देवरा याना दुर्ग हिल्स। ओके, आप इसका प्रोनाउंसिएशन अपने लेवल पे ज़रा अच्छे से कीजिए। ओके, थोड़ा सा लोकल प्रोनाउंसिएशन अलग हो सकता है, आई एम वेरी सॉरी अगर गलत है तो। ओके, क्योंकि कई बार हमारे प्रोनाउंसिएशन गलत हो जाते हैं। ओके, तो यहाँ पर आपको योग नरसिम्हा टेम्पल हमें यहाँ पर शिमशा रिवर के इसमें, ओके, योगा सॉरी देवरा याना दुर्गा हिल्स जो हिल्स प्रेजेंट है, तो वहाँ पर हमें ये टेम्पल दिखाई देता है। इसके ऊपर दो डैम्स, इसके ऊपर दो फॉल्स हमें दिखाई देते हैं, एक है शिमशा वाटरफॉल एंड एक गोनालू वाटरफॉल। ओके, इसको ध्यान में नहीं रखा तो भी चलेगा, लेकिन शिमशा वाटरफॉल ध्यान में रखना है क्योंकि इसके ऊपर फर्स्ट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट बना था एशिया का। ओके, एशिया का फर्स्ट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट हमें यहाँ पर शिमशा रिवर के ऊपर दिखाई देता है। ओके, और दूसरे का नाम क्या था, गनालू फॉल। और इसके ऊपर जो डैम प्रेजेंट है उसका नाम क्या है, मोरकोन हल्ली डैम। अब यहाँ पर भी एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी प्रेजेंट है, उसका नाम है Kakkere Bellur bird sanctuary. Okay, Kakkere Bellur bird sanctuary, wild life sanctuary नहीं सॉरी, काकेरे बेल्लूर बर्ड सेंचुरी हमें यहाँ पर दिखाई देती है। तो ये शिमशा रिवर हो गई। अब शिमशा रिवर के बाद आपको आगे चल के और एक लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरी दिखाई देगी जिसका नाम है Arakawati. ओके, अब Arakawati रिवर थोड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। ओके, तो इसको तो मैं अलग से लेने वाला था, लेकिन इसी में बता देंगे कि इसका ओरिजिन नंदी हिल्स के यहाँ पर आपको दिखाई देगा। इसके ऊपर भी आपको एक चुंची नाम का वाटरफॉल दिखाई देगा, लेकिन इसकी दो ट्रिब्यूटरीज है, एक है ऋषभवती और दूसरी है कुमुदवती। ओके, तो दोनों भी रिवर्स यहाँ पर बैंगलोर के नज़दीक से बहती है। ओके, यहाँ तक पता चल गया आपको। अब ऋषभवती रिवर आपको ध्यान में रखनी है, क्यों? क्योंकि ऋषभवती रिवर के ऊपर आपको कुछ टेम्पल्स हमें यहाँ पर ध्यान में रखने हैं, लगभग चार टेम्पल्स है। उसमें से एक है डोडा गणेशा एंड डोडा बसवा। ओके, तो डोडा गणेशा एंड डोडा बसवा टेम्पल, ये दोनों भी यहाँ पर विजयनगरा स्टाइल टेम्पल है, इसको पहले ध्यान में रखिएगा। ओके, और ये जो बसवा जो वर्ड है ये नंदी टेम्पल के लिए यूज़ किया जाता है। इस टेम्पल को, डोडा बसवा टेम्पल को यहाँ पर केम्पे गौड़ा जी ने बनाया था। केम्पे गौड़ा जी ने यहाँ पर बेंगलोर सिटी जो है इसको भी यहाँ पर इन्होंने बनाया गया था, ऐसे कहते हैं। ओके, तो इसको भी बेंगलोर सिटी को भी इन्होंने ही बनाया था केम्पे गौड़ा जी ने, इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। और ये जो डोडा बसवा जो नाम का टेम्पल है, यहाँ पर one of the largest Nandi की मूर्ति है पूरे विश्व की, इसको भी यहाँ पर ध्यान में रखना है। ओके, और एक टेम्पल है जिसका नाम है गवी गंग गंगाधरेश्वर टेम्पल। ओके, तो ये गवी गावी गंगाधरेश्वर टेम्पल जो है ये बेंगलुरु में प्रेजेंट है और ये भी एक इंडियन रॉक कट आर्किटेक्चर का एग्जाम्पल है जो सिक्सटीन सेंचुरी में बनाया गया था। ओके, और ये भी केम्पे गौड़ा जी ने बनाया था। ओके, और इनको क्या कहा कहते हैं, फाउंडर ऑफ बेंगलुरु कहते हैं। ओके, ये भी एक शिवा टेम्पल है, इसको यहाँ पर ध्यान में रखना है। और इसी के नज़दीक आपको एक और एक टेम्पल दिखाई देगा इस रिवर के ऊपर, ऋषभवती रिवर के नज़दीक आपको, उसका नाम है कडू मल्लेश्वरा टेम्पल। ओके, अब ये कडू मल्लेश्वरा टेम्पल ये सेवनटीन सेंचुरी में बनाया गया था। ओके, ये भी शिवाजी का टेम्पल है, ओके, लॉर्ड शिवा का टेम्पल है, लेकिन इसे बनाने वाले थे वेंकोजी भोसले। ओके, छत्रपति शिवाजी महाराज आपको पता होंगे, तो छत्रपति शिवाजी महाराज के एक भाई जो साउथ में उन्होंने अपनी सत्ता स्थापित की थी, तो उनका नाम था वेंकोजी भोसले। ओके, तो उन्होंने यहाँ पर ये टेम्पल बनाया था, द्रविडियन स्टाइल में ये टेम्पल बनाया था। ओके, कड़ू मल्लेश्वर टेम्पल। तो ये Arakawati रिवर हो गई, तो समझ में आ गया इसकी ट्रिब्यूटरी आपके लिए इंपॉर्टेंट है वृषभवती, और ये Arakawati river by default important है। उसके बाद आता है, इसके बाद।